लैब सीरीज के नियूज रूम से आप तक की जो सबसे बड़ी खबर हो यह है कि पटना में डॉक्टर के किड्नाइप बेटे क्या हत्या कर दिया गया है आपको बता दें कि होमियोपैट के डॉक्टर सशीभूशन के बेटे का अपारन हो गया था उसके बाद उसकी बड़ी को रिकवर किया गया है पटना के रप्यैस मोर्ड पर इंचनिरिंग कॉलेज के पास से उसकी बड़ी को पुछिस ने रिकवर किया है पुलिस ने शिवम के बॉडी को RPS मोल पर इंजिनिरिंग कॉलेज के पास से बरामत किया है शिवम की बॉडी पर जिस तरह से चाकूओं के निशान मिले हैं उससे जाब जाहिर होता है कि उसकी हत्या चाकू मार कर की गई है शिवम की बॉडी मिलने के बाद से पटना पुलिस की जाँच इस मामले में और तेज हो गई है बता दे कि राधानी पटना के रूपसपूर इलाके के एक होमियोपैथिक डॉक्टर सशिभूशन की बेटे का फिरोती के लिए अपहरन किये जाने का मामला सामने आया था शुग्रुवार को डॉक्टर सशिभूशन को इस मामले में फिरोती के लिए 50 लाक रूपे मांगे जाने की बाद सामने आया थी जिसके बाद वो पुलिस के पास पहुचे थे और रूपसपूर थाने में इस मामले में फायर दर्च कराई थी वहीं फिरोती के लिए फोन आने के बाद पटना पुलिस ने पहले इसे किड्नैपिंग नहीं माना लेकिन फिर बाद में जान शुरू होई और आखिरकार शियोम की बॉड़ी बरामत कर ली गई आपको बता दें कि घटना के बाद से तथकाल रूपस फूर थाने में संपर्ख किया गया पुलिस को घटना की जणकारी उसके पिता के द्वारा दी गई मामला संग्यान में आते ही पटना पुलिस की विशेश सेल की टीम ने इस मामले में छापिमारी करना शुरू कर दिया जिसके बाद आननफानन में आज दो लोगों को गिरफतार भी किया गया इसके साथी साथ उस एरिया के CCTV फोटेज को भी पुलिस खंगाल रही थी बताया जा रहा है किटनैपरों ने डॉक्टर के बेटे को कोथवा गाउं में रखा था हाला कि अपरादियों को पुलिस के ऑप्रेशन की भनक लग गई और वो वहां से ले करके उसे फरार हो गया और अब उसकी बाड़ी को पुलिस ने रिकवर कर लिया जायर है कि राधानी पटना में किटनैपिंग के बाद मर्डर की इस घटना से पटना पुलिस के होश उड़ गया है पटना पुलिस लगतार इस मामले में छापे मारी कर रही थी शीवम को बरामत कर रही कि पोलिश कर रही थी लेकिन इसी भीश खबर आई